How are you? ये देख लीजिए SSC CHSL 2023 में अगर आपने अब तक आवेदन नहीं किया है और आप चाहते हैं किस तरह आवेदन किया जाए तो देख लीजिए, वीडियो बिल्कुल स्किप मत करिए, पूरा स्टेप मैंने बताया है। SSC की जो वेबसाइट है उस पर आप जाएंगे तो आपको अप्लाई का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। नोटिस के बगल में अप्लाई का ऑप्शन है, आप अप्लाई पर क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने CGL, CHSL, Steno, CND, JE, CAPF करके लिख के आएगा। उसमें CHSL पे आपको क्लिक कर देना है। जब आप CHSL पे क्लिक कर देंगे तो इसमें देखिए सबसे नीचे लिख के आ रहा है combined higher secondary 10+2 level examination 2023, जिसके लिए आपको आवेदन करना है। अप्लाई पे जाके जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इसमें लिख के आ रहा है please log in to apply for the examination. अब देखिए आपको किस तरह लॉग इन करना है, पूरा वीडियो देखिएगा, बिल्कुल स्किप मत करिएगा। 2 मिनट में आप अपना आवेदन घर बैठे कर सकते हैं, ठीक है। तो लॉगिन कैसे करना है, कैसे रजिस्टर करना है, पूरा देख लीजिए आप। के लिए देख लीजिए जो मेन वेबसाइट का मेन पेज है, इसके सामने लिख के आया है इधर राइट हैंड साइड में लॉगिन। अब देख लीजिए अगर आपने अब तक रजिस्टर नहीं किया है, न्यू यूजर है तो न्यू यूजर के लिए इन्होंने लिखा है रजिस्टर नाउ, ठीक है। आपको रजिस्टर करना पड़ेगा पहले। रजिस्ट्रेशन में आपको आधार कार्ड का, अगर आपके पास आधार कार्ड है तो इसमें आपसे पूछा गया है, यस कर देना है, उसका आधार कार्ड नंबर डाल देना है। अगर नहीं है आपके पास आधार कार्ड तो आपको इसको भरने की जरूरत नहीं है। आधार कार्ड वाले को आपको आईडी डालना है। अगर आपके पास मान लीजिए पैन कार्ड है, पैन कार्ड डाल दीजिए, पासपोर्ट है पासपोर्ट, स्कूल कॉलेज अगर आईडी कार्ड है वो भी डाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आईडी नंबर डालना है, अपना नाम डालना है। नाम डालने के बाद वेरीफाई नेम करना है, यानी नाम को दोबारा लिखना है। उसके बाद have you ever change name, तो इसमें आपको नो रखना है। फादर नाम, father name, father name verify करना है, mother name verify mother name, ठीक है। इस तरह करके आपका ये पूरा रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। एजुकेशन बोर्ड आपको डाल देना है, 10th का इन्होंने मांगा है, ठीक है। रोल नंबर डाल देना है, वेरीफाई रोल नंबर का, year of passing, verify year of passing. इस तरह आपको डालने के बाद मोबाइल नंबर है, ईमेल आईडी है, ईमेल आईडी आपको डाल देनी है, वेरीफाई ईमेल आईडी कर देना है। उसके बाद स्टेट आपको डालना है, आप कौन से स्टेट से हैं, आप कर्नाटक से हैं, केरल से हैं, लद्दाख से, चंडीगढ़ से, छत्तीसगढ़ से, बिहार से, आसाम में जो भी हैं। अगर आप बिहार से हैं तो बिहार डाल दीजिएगा। उसके बाद आप इसको सेव कर सकते हैं, ठीक है। ये सेव कर देंगे तो आपका ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस पूरा हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस पूरा होने के बाद फिर आएगा एडिशनल एंड कॉन्टैक्ट डिटेल, ठीक है। उसके बाद डिक्लेरेशन आएगा। तो इस तरह आप अपना रजिस्ट्रेशन पूरा कर सकते हैं। अब आप देख लीजिए किस तरह आपको अप्लाई करना है रजिस्ट्रेशन होने के बाद।